Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज की जो रेसिपी है वो होने वाली है बहुत ही ख़ास, बाहर से एकदम क्रिस्पी बनेगी और अंदर से एकदम सॉफ्ट, खाने में बहुत टेस्टी होगी और बहुत ही कम टाइम में बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए फिर देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक कप उबले हुए कॉर्न। वैसे तो आप कच्चे कॉर्न भी ले सकते हैं यहाँ पर, लेकिन उबालने से ये थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। अब मैं यहाँ पर दो हरी मिर्च ले रही हूँ, दो छोटे टुकड़े मैं ले रही हूँ यहाँ पर अदरक। अब हम इनको पीसेंगे और हमने इसमें कोई पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। पीसते वक्त हमने इसको थोड़ा सा दरदरा ही पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक हमको नहीं पीसना है। ये देखिए कुछ इस तरह का खड़ा खड़ा सा। अब इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लिया है मैंने। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च ले रही हूँ मैं, और साथ ही मैं ले रही हूँ यहाँ पर एक कप बारीक कटी हुई पत्ता गोभी, थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स लिया है एक छोटी चम्मच, एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर लिया है, एक छोटी चम्मच चाट मसाला लिया है। नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार, और थोड़ी सी मैंने यहाँ पर कसूरी मेथी ली है, आप चाहें तो हरा धनिया भी ले सकते हैं। अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर दो बड़े चम्मच चावल का आटा। आप चावल के आटे की जगह यहाँ पर कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि सारी चीज़ें आपस में अच्छे से पूरी तरह से मिक्स हो जाएं। तो अब मैं थोड़ी सी ऑयलिंग कर रही हूँ हाथ पे, जिससे कि हाथ पे चिपकेगा नहीं, और थोड़ा सा पोर्शन लेके अब हम इसको शेप देंगे। तो मैं यहाँ पर गोल टिक्की की शेप दे रही हूँ, इसको छोटी छोटी टिक्कियाँ बनाएंगे इसकी हम। ये देखिए इस तरह की शेप मैंने दी है, आप शेप अपने अकॉर्डिंग कोई भी इसकी रख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से मैंने छोटी छोटी टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर ली हैं सारी। अब यहाँ पर एक बड़ा चम्मच ऑयल मैं गरम करूँगी पैन में। तो बहुत कम तेल में बनने वाली रेसिपी है ये, बहुत ज़्यादा ऑयल की हमें ज़रूरत नहीं होती है। तो हमने जो गैस की फ्लेम है एकदम लो करके रखनी है और सारी जो हमारी टिक्कियाँ हैं वो हम पैन में लगा देंगे। दो से तीन मिनट एक तरफ से पकाने के बाद हम इनको पलट लेंगे। ये देखिए बहुत अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आया है दूसरी तरफ से, और दूसरी तरफ से भी हम इनको दो से तीन मिनट सिकने देंगे अच्छे से, जिससे बाहर की जो लेयर है वो एकदम करारी हो जाएगी और अंदर तक ये पक जाएंगे। तो धीमी आंच पे हमने इनको पकाना है। आपको ये रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो ये देखिए सारी बनकर तैयार हो गई है। आप इन्हें गर्मा गर्म सॉस के साथ या चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं, बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं। तो ये देखिए बाहर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम सॉफ्ट बनी है। तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं रेसिपी आपको कैसी।